हलो फ्रेंड्स मैं हूँ अनू आप देख रहे हैं अनू ज़ रेसिपीज दोस्तों आज हम लोग टोमेटो पाउडर बनाएंगे टोमेटो पाउडर बनाने के मैं आज आपको दो आसान तरीके बताने वाली हूँ टोमेटो पाउडर को आप एज़ ग्रेवी प्रेमिक्स भी मार्केट में भी इज़ली अविलेबल होता है और ओनलाइन भी आप इसको परचेस कर सकते हैं तो टमेटो पाउडर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लगबग डेर किलो जितना टमाटर लिये हैं यह मैंने नॉर्मल जो टमेटो मिलते हैं वो यहाँ पर लिये हैं देश्यी बनने में थोड़ सा टाइम ज्यादा लगता है लेकिन अगर आप चाहे तो इसको यूज कर सकते हैं, नहीं तो हम क्या करेंगे इसको बहां निकाल करके इसको किसी ग्रेवी वगरा में यूज कर सकते हैं, तो मैंने इस तरह से लंबी-लंबी स्ट्रिप्स में इनको कट कर लिय और जो juicy tomatoes होते हैं जिनको हम salad के लिए यूज करते हैं अगर आप वो यूज करेंगे तो उसमें गूदा काफी कम मात्रा मी निकलता है तो उससे आपको जो powder है उसकी मात्रा जादा होगी तो आप वो चाहीं यूज कर सकते हैं मैंने आप पर जो desi tomatoes होता है उनका यूज किया है अब हम क्या कर रहे हैं जो baking tray है उसमें मैं इसको इस तरीके से set कर रही हूँ क्योंकि हम इसको बनाने वाले हैं oven में तो यहाँ पर tomato powder बनाने की दो तरीके हैं या तो आप किसी plate में या फिर इस तरह से tray में इनको set करके और धूप में रखती जिए तीन से चार दिन में बनक पाउडर तयार हो जाएगा या अच्छे से dry हो जाएगे उसके बाद हम इसको grind कर लेंगे और पाउडर बन जाएगा लेकिन अगर आपके पास धूप नहीं है तीन से चार दिन आप नहीं रख सकते हैं तो फिर आप इस तरीके से क्या करें बेकिंग ट्रे में इनको इस तर लिए वन हंड्र डिग्री पर हमने अपने ओटीजी को प्री-हीट करने के लिए चोट दिया है या अगर आप बना रहे है तो वह भी आप सेम टेंप्रीचर पर इसको प्री-हीट करने के लिए छोट दें जब यह प्री-हीट हो जाएगा 10 मिनट के लिए दुनों आट को हम कर देना है और इस तरह से इसको बंद कर देंगे लगबक चार से पांच गंटे इनको लगेंगे पूरी तरह से ड्राय होने में और एक तरह से हिलाते रहेंगे और उसके बाद में जबी पूरे ड्राइऑ हो जाएंगे तो मैं आपको दिखाती हूँ, तो यह देखिए हमारे tomatoes बिल्कुल dry हो चुके हैं, बिल्कुल एकदम अलग अलग दिख रहे हैं, एकदम crispy से भी हो गए हैं, तो अब हम इनको grind कर लेते हैं, हमने powder को grind कर लिया और आप देख रहे हैं, कितना अच्छा powder बनकर तियार हुआ है, क अगर आप इसको sunlight में बनाते हैं, तो आपको बिजली का खर्चा भी नहीं आएगा, और बहुत ही आसानी से tomato powder बनकर तियार हो जाएगा, तो आप भी इसको बनाइए, store करके रखिए, और आपको कैसी लगी रेसिपी मुझे जरूर बताइएगा, अच्छी लगे तो like जरू लगाओा हैं, जरू हम झाल को कैसी लो आपको कैसी हैं, तो आपको बहुत हैं, तो आपको कहाँ भी जली का बशार बनकर बंचेघएंगा कि लगी जरूर नहीं जब चुछार के लगीज़ली को बच्छाएग जार बहूड़ीं जब बहीं हैं, एको कि अवधेगा पुली क